नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे चानल A2Z Speed News में देखिए देश और दुनिया की पाँच बड़ी खबरे स्रिप दो मिनिट में नमबर एक कोरोना यद्दाओं को मिलेगा शहित का दर्जा राजकिय सम्मान के साथ होगा अंतिन समस्कार CM पतनायक ओडिशक के मुक्यमंतरी नविन पतनायक ने कोरोना यद्दाओं के लिए बड़ा एलान किया है नविन पतनायक ने कहा कि अगर कोरोना वाइरस महामारी से जंग लड़ रहे किसी भी कोरोना यद्दाओं की मोत होती हो तो उसे शहित का दर्जा दिया जाएगा राजकिय सम्म के साथ उनका अंतिम समस्कार किया जाएगा नंबर दो पुलिस टीम और डॉक्टर पर पत्राओ करने वाले पांच आरोपी भी कोरोना पॉजिटिव पूरा थाना कॉरंटाइन उत्तर प्रदेश के मुरादाबाद जिल्या में 15 एपरिल को कोरोना संदिक्त को लेने पहुंच स्वास्त विभाग और पुलिस कर्मी की टीम पर पत्राओ करने वाले पांच आरोपी को कोरोना संक्रमित पाए गया है मंगलवार कुँ आये 15 संक्रमित मरीजों में 5 वे लोग है जिनोंने एक डॉक्टर और पुलिस की टीम पर हमला किया था रिपोर्ट आने के बाद आरोपियों को पकड़ने में शामिल पुलिस कर्मियों सहीत अफगनी थाने के स्टाफ को कुरंटाइन कर दिया गया है इसके अलावा पूरा थाना परिसर भी सैनिटाइजर किया गया है अमेरिका में लागडाउन के खिलाफ विरोत तेज हो गया है इसमें राष्टरपती डोनल्ड टरंप के समर्थन भी शामिल है टरंप ने कुछ दिन पहले खुद ट्वीट करके ऐसे प्रदर्शन कारियों का समर्थन किया था अमेरिका के अलग-अलग राज्जों में प्रदर्शन कारी अमेरिका के बाजार खोलने को और आज़ादी की मांग कर रहे है अक्टर विकी कोशल और राजकुमार राओ जिस बिल्डिंग में रहते है वह आज सील हो गई है सामने आ रही रिपोर्ट के अनुसार हुआ हाउजिंग सुसाइटी एक ब्लॉक में कोरोना पॉजिटिव केस पाया गया है ओबुराय मेंशन नाम की इस सुसाइटी में विकी और राजकुमार राओ के अलवा चित्रगंदा सिंग समेत कई बॉलिवोड सितारे रहते है समयने में पाकिस्तान ने आतंकी निगरानी सुची यानि टेरिरिस्ट वाचलिट से 3800 आतंकियों के नाम हटा दिये है यही नहीं इस लिस्ट में मुंबाई आतंकी हमले के मास्टर माइंड जकी उर रहमान लक्वी का नाम भी हटा दिया गया है दोस्तों इस वीडियों में बस इतना ही देखते रहे है एटूजाड स्पीड निउस धनावाद जयहिंद